आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मेटावर्स के एक ऐसे कॉइन के बारे में जिसकी वैल्यू एक रुपए से बेहद कम है और प्राइस की बात करें तो एक रुपए से बेहद कम वैल्यू है और उस कॉइन का नाम है Starlink Coin. Starlink के बारे में आपको पता होगा, आज यही डिस्कस करेंगे क्या कुछ फ्यूचर स्टारलिंक का रह सकता है और क्या ये रुपीस की लाइन में आ सकता है। सारी चीजें स्टारलिंक के बारे में डिस्कस करेंगे। इलॉन मस्क की जो कंपनी है, इंटरनेट की कंपनी सैटेलाइट, उनका नाम भी स्टारलिंक है और कहीं ना कहीं ये कनेक्शन अगर जुड़ गया तो स्टारलिंक के वारे न्यारे हो सकते हैं। आप, आपको ये चीज़ पता है Crypto Market के अंदर कोई भी कनेक्शन जुड़ता है तो क्या कुछ हो सकता है, तो वो भी डिस्कस करेंगे क्या कुछ हो सकता है और स्टारलिंक का फ्यूचर क्या रहेगा 2022 के अंदर।
तो बिल्कुल आज इस वीडियो में हम बात करेंगे स्टारलिंक के बारे में। ये भी मेटावर्स से जुड़ा हुआ कॉइन है, मेटावर्स से जुड़ा हुआ प्रोजेक्ट है। और अगर आप इसके प्राइस देखेंगे 0.002 इसका प्राइस चल रहा है। और अगर इन इन डॉलर आप इसका प्राइस देखेंगे तो यहाँ पे इसका प्राइस है 0.00003, फोर ज़ीरो बीच में आ रही है 3825। और और अगर हम शिबा इनू का प्राइस देखें तो वो भी 33 34 की सीरीज़ है। तो कहीं ना कहीं शिबा इनू के बराबर ही कह सकते हैं, ज़्यादा कोई फ्लक्चुएशंस नहीं है। ये कुछ प्राइस चल रहा है शिबा इनू की 0.0025 24 की सीरीज़ है, इसकी 28 है, इसका बस थोड़ा सा ज़्यादा है। लेकिन अगर देखें तो शिबा इनू के साथ आप इसको भी कंसीडर कर सकते हैं। खैर शिबा इनू एक मीम कॉइन है और ये यहाँ पे मेटावर्स का कॉइन है, ठीक है, सबसे पहली चीज़ तो ये। और अगर आप इसका यहाँ पे ग्राफ देखेंगे 24 घंटे का तो यहाँ पे ज़्यादा कोई फ्लक्चुएशंस नहीं, वही 22 का चल रहा है सिनेरियो। अगर एक महीने का आप चार्ट देखेंगे यहाँ पे 0.0032 से लेके 3 तक गया, फिर वन थ्री मंथ का देखेंगे तो 0.6 तक भी गया है, मतलब 60 तक भी इसका हाई गया है, है ना। अभी 28 पे चल रहा है। और वन ईयर का आप देखेंगे 60 है, मैक्सिमम पे भी क्लिक करेंगे तो 60 है। तो अपने ऑल टाइम हाई से ये आपको डाउन मिल रहा है। जिस तरह शिबा इनू 60 के अलावा 70, 18 तक गया, 80 तक गया था और ये 60 तक गया है, ठीक है। तो ये कुछ इसका प्राइस चल रहा है, ऑल टाइम हाई इसका 60 का है। और अगर हम एक्सचेंजेस की बात करें, कौन कौन सी एक्सचेंज में मिलेगा, आप इसको यूनिस्वैप से खरीद सकते हो, केक्स से खरीद सकते हो। क्योंकि ये इथीरियम ब्लॉकचेन पे काम करता है तो आप इसको MEXC Global, BKEX, Gate I O, Hit B T C, XC dot com से भी खरीद सकते हो। तो बहुत सारी एक्सचेंजेस पे आपको स्टारलिंक मिल जाएगा, कुछ लिमिटेड ही है, ज़्यादा नहीं है। और अगर हम इसका वन ईयर का ग्राफ देखें यहाँ पे तो बिल्कुल वन ईयर के चार्ट के अंदर आपको कुछ नहीं देखने को मिलेगा। मेटावर्स के कॉइन्स, जब मेटावर्स अनाउंस हुआ तभी ये स्पाइक हुआ था और तभी स्पाइक होने लगे थे सभी कॉइन्स। लेकिन क्या ये एक रुपये तक जा सकता है? देखा जाए तो बिल्कुल जा सकता है। एक कनेक्शन यहाँ पे स्टारलिंक, इलॉन मस्क की जो स्टारलिंक है उससे भी जुड़ता है। और ऐसा कनेक्शन हम क्यों जोड़ रहे हैं? कोई कनेक्शन वैसे बनता नहीं है, लेकिन ऐसा जोड़ के क्यों देख रहे हैं? अब आप यहाँ पे देखेंगे एक, एक ओमिक्रॉन क्रिप्टो करेंसी है और कोरोना वायरस का जो नया वेरिएंट है वो भी ओमिक्रॉन है।
तो ओमिक्रॉन वेरिएंट जब आया तो उस ओमिक्रॉन क्रिप्टो करेंसी के अंदर बहुत ज़्यादा पंप आया था, आ, ये चीज़ आपने नोटिस की होगी। तो कहीं ना कहीं इलॉन मस्क की स्टारलिंक और स्टारलिंक वाले जितने कॉइन्स हैं, सबसे बड़ा तो यही है मेटावर्स के अंदर। तो कहीं ना कहीं जैसे जैसे स्टारलिंक के पैर पसरेंगे, मतलब जैसे जैसे स्टारलिंक सक्सेसफुल होगी इंटरनेट की दुनिया में, तो कहीं ना कहीं इस कॉइन को भी पुश देखने को मिल सकता है। ये खैर कनेक्शन की बात है, कनेक्शन जुड़ भी सकता है, नहीं भी जुड़ सकता है, लेकिन मेटावर्स के लिहाज से स्टारलिंक एक बहुत अच्छा कॉइन है और एक अंडर वैल्यू कॉइन है, एक रुपये से वैल्यू कम है और ये हमको एक रुपये पे पहुंचता हुआ इस साल दिख सकता है। डिपेंड करता है क्या कुछ होता है इसके रोड मैप के अंदर। तो अगर आप इसके चार्ट को देखेंगे, ज़्यादा कोई रेडनेस ही है ज़्यादा तो, है ना। तो ये कुछ करंट सिचुएशन अभी स्टारलिंक कॉइन की बनी हुई है। तो बिल्कुल ऑफिशियल ट्विटर पेज पे है तो एक बहुत अंडर वैल्यू कॉइन है, है ना, और काफ़ी कम फॉलोवर्स हैं। एक ट्वीट यहाँ पे पिन किया है इन्होंने और यहाँ पे इनके अंदर ये है एमओ Amoebaverse is coming in 2022, तो ये भी इनके प्रोजेक्ट का हिस्सा है ओमेबावर्स, ठीक है। तो आ गए हैं इनकी ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर। यहाँ पे आप देखेंगे थोड़ा सा इंट्रोडक्शन मिलता हुआ स्टार मेटावर्स प्रोजेक्ट और welcome to the Star Universe, a virtual blockchain based metaverse set in space where you can explore, play, trade and socialize with other players. तो बिल्कुल यहाँ पे कॉइन के फंडामेंटल्स काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। और buy on Uniswap, Ethereum chain पे काम करते हैं तो आप यूनिस्वैप के ज़रिए खरीद सकते हैं। बाकी जिन एक्सचेंजेस पे अवेलेबल है वहाँ से आप खरीद सकते हैं। वाइट पेपर को रीड कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे ए वर्चुअल यूनिवर्स, तो बिल्कुल वर्चुअल यूनिवर्स के अंदर अगर आप देखेंगे यहाँ पे क्या चीज़ें हैं, the Star metaverse will be an ever expanding in interactive universe based in space where NFT assets. तो स्टारलिंक से जुड़ी हुई यहाँ पे सभी इंट्रोडक्शन आपको मिल जाएंगे, है ना, ए वर्चुअल यूनिवर्स। उसके बाद यहाँ पे स्टार यूटिलिटीज़ हैं। Starlink is the main currency and the utility token used in Star metaverse. It allows you to get an abundance of virtual assets, upgrade, upgrades and services in the Star ecosystem. और इसके अलावा आप देखेंगे what is Star metaverse, metaverse के बारे में यहाँ इंट्रोडक्शन स्टार का, ये वाइट पेपर रीड कर सकते हैं आप। तो स्टार टोकन है, Star universe, gaming portal, profile, Star NFTs भी हैं, मार्केट प्लेस भी है। तो काफ़ी अच्छा यहाँ पे सारा फंडामेंटल्स लग रहा है। 2022 का रोड मैप भी यहाँ पे जो है, ये पूरी टीम की डिटेल्स है, तो काफ़ी बड़ी टीम लग रही है यहाँ पे। और अगर आप टोकनॉमिक्स देखेंगे यहाँ पे 20.8 बिलियन टोकन्स तो यहाँ पे बर्न भी हो चुके हैं। 26 के प्लस होल्डर एंड काउंटिंग, तो होल्डर काफ़ी कम है। एक छोटा जेम है मेटावर्स का, लेकिन काफ़ी बड़ा बन सकता है। अगर आप मेटावर्स के कॉइन सैंडबॉक्स, डिसेंट्रलैंड को देखेंगे, आज आज से छः सात महीने पहले ये कॉइन्स क्या थे, आज क्या है, तो कहीं ना कहीं ये छोटे कॉइन्स पे फोकस ज़्यादा होना चाहिए। और एक अच्छा मेटावर्स की कैटेगरी में अच्छा नंबर आता है स्टारलिंक का। बाकी आप खुद से भी अपनी रिसर्च कर लें, जहाँ पे कुछ क्वेश्चंस हैं उनके भी आंसर आपको मिल जाएंगे स्टारलिंक को लेकर। तो यही कुछ चीज़ें हैं स्टारलिंक को लेके। तो यही है Starlink Coin, मेटावर्स का कॉइन। I hope इस वीडियो में आप सब कुछ समझ गए होंगे। और 2022 के अंदर अच्छे प्राइस टारगेट तो हमें स्टारलिंक के अंदर देखने को मिल सकते हैं, लेकिन लिस्टिंग्स भी देखने को मिल सकती हैं, है ना। होल्डर भी इंक्रीज हो सकते हैं, लिस्टिंग्स भी, ये सारी चीज़ें हम इस 2022 के ईयर में स्टारलिंक के साथ होते हुए देख सकते हैं। तो अगर आप स्टारलिंक को ऐड करना चाहते हैं, सबसे पहले आप अपनी रिसर्च करें अच्छे से, तभी ऐड करें, क्योंकि आपकी रिसर्च बेहद ज़रूरी है। आप रिसर्च कर लेंगे तो आप डबल श्योर हो जाएंगे। I hope इस वीडियो में आप सब कुछ समझ गए होंगे, और वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर देना। और यहाँ पे एक बार हम होल्डर भी चेक कर लेते हैं इसके। यहाँ पे तो 26 हैं, लेकिन हम आपको यहाँ पे जो है ईथर स्कैन पे चलते हैं, वहाँ पे देखते हैं कितना होल्डर स्टेटस है अभी करंट। तो बिल्कुल वेबसाइट पे 26 का नंबर दिखा रहा था, क्योंकि होल्डर बढ़ते रहते हैं, कम होते रहते हैं, तो बढ़ते वाला जो नंबर है यहाँ पे देखने को मिला है। और 29,500 है, मतलब 30,000 होल्डर जो है स्टारलिंक के यहाँ पे होने वाले हैं। तो काफ़ी अच्छा नंबर है होल्डर्स के मामले में भी, कम ज़रूर है लेकिन बढ़ जाएंगे। और अगर आप स्टार्टिंग में एंट्री लेना चाहते हैं तो बिल्कुल सही टाइम है स्टारलिंक के अंदर। तो I hope इस वीडियो में आप सब कुछ समझ गए होंगे, वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक शेयर कर देना। स्टारलिंक में आप खुद से भी रिसर्च कर लेना, और किसी भी क्रिप्टो में इन्वेस्ट करने से पहले आप खुद से रिसर्च जरूर कर लेना, वो बेहद ज़रूरी है। आज की इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।